नमस्कार, स्वागत है आपका News World India में। आपके साथ मैं हूं पारुल त्यागी। एक नजर डालेंगे यूपी की खबरों पर। Kanpur में हैलेट अस्पताल परिसर में युवती ने युवक को जमकर पीटा। सरेआम पिटाई का वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। जानकारी के अनुसार नौकरी लगवाने के नाम पर हैलेट अस्पताल के बाबू ने लड़की से 50,000 रुपए ठग लिए थे। Meerut में अवैध रूप से सड़क पर रखे टायरों में आग लग गई। दुकान मालिक ने भारी मात्रा में सड़क पर टायर रखकर अतिक्रमण कर रखा था। वहीं टायरों में आग लगने से रिहायशी इलाके में हड़कंप मच गया। सूचना के घंटों बाद दमकल की गाड़ियां पहुंची, लेकिन उससे पहले ही स्थानीय लोगों ने खुद ही आग पर काबू पा लिया था। Noida के इंदिरा गांधी कला केंद्र में स्वच्छता प्रोत्साहन कार्यक्रम का आयोजन किया गया, जिसमें सेक्टर 55-56 की मार्केट को पूर्ण रूप से प्लास्टिक मुक्त बनाने में ट्री फाउंडेशन के साथ साथ 5 बच्चों ने प्रयास किया और जागरूकता फैलाकर इस मार्केट को प्लास्टिक मुक्त बनाने में अपना योगदान दिया। Amroha में कॉटन वेस्ट से भरी ट्रैक्टर ट्रॉली में आग लग गई। आग लगने से इलाके में अफरा तफरी मच गई। बता दें, ये आग बिजली की चिंगारी से लगी। सदर कोतवाली इलाके के कल्याणपुर रोड का पूरा मामला है। गौतम बुद्ध नगर की जेल में नशे के सौदागरों ने चरस भेजने के लिए नया तरीका अपनाया है। जांच के दौरान पता चला कि नमकीन के पैकेट में चरस छुपाकर जेल में सप्लाई की जा रही थी। बंदी के खिलाफ एफआईआर भी दर्ज की गई है। इससे पहले चेकिंग के दौरान जेल के टॉयलेट से भी मोबाइल फोन बरामद किए गए थे और अब इस मामले की छानबीन की जा रही है। Sultanpur में बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष Swatantra Dev singh का अलीगंज में अभूतपूर्व स्वागत किया गया। मंत्री विनोद सिंह, बीजेपी नेता शिव कुमार सिंह ने माला पहनाकर उनका अभिनंदन किया। कुड़वार में कार्यक्रम स्थल पर सुरक्षा व्यवस्था के भी पुख्ता इंतजाम किए गए थे। साथ ही स्थानीय लोगों की बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष को सुनने के लिए भीड़ भी उमड़ी। Hathras में बारात चढ़ाते समय बड़ा हादसा हो गया। दरअसल 11,000 बिजली की लाइन नीची होने की वजह से बैंड में करंट दौड़ गया, जिससे 13 साल के नाबालिग लड़के की मौत हो गई, जबकि एक युवक घायल हो गया। कोतवाली Hathras जंक्शन क्षेत्र के गांव हाजीपुर की ये पूरी घटना है। Kaushambi में सैनिक कोतवाली प्रभारी प्रदीप कुमार सिंह का कमरे में शव मिला। बताया जा रहा है कि कोतवाली प्रभारी की हार्ट अटैक से मौत हुई। सूचना पर एसपी अभिनंदन, सीओ सहित पुलिस फोर्स मौके पर पहुंचे। Ambedkarnagar में सेल्फी के चक्कर में 2 छात्रों की जान चली गई। घाघरा नदी में नहाने गए इंजीनियरिंग कॉलेज के 5 छात्र डूब गए, जिसमें से 2 की मौत हो गई, जबकि 3 को ग्रामीणों ने बचा लिया। Ambedkarnagar में मित्र पुलिस का संवेदनहीन व्यवहार का वीडियो सामने आया है। घाघरा नदी में डूबे 2 छात्रों को ढूंढने के लिए सहपाठियों को पुलिस ने नदी में कूदने के लिए कहा। इतना ही नहीं, पुलिसकर्मियों ने इंजीनियरिंग के छात्रों से गाली गलौज भी की। बिजनौर में एसपी डॉक्टर धर्मवीर सिंह के निर्देशन में अवैध शराब तस्करों के खिलाफ अभियान में पुलिस ने बड़ी कार्रवाई की। मुखबिर की सूचना पर पंचायत चुनाव में इस्तेमाल के लिए लाई जा रही 10 लाख रुपए की अवैध शराब के साथ 3 शराब तस्करों को गिरफ्तार किया है।
पीलीभीत से सांसद वरुण गांधी ने जिलाधिकारी पुलकित खरे को पत्र लिखा और नमक माफियाओं पर कार्रवाई करने की मांग की। बता दें, सांसद ने राशन कोटे के गुणवत्ता विहीन नमक वितरित करने को लेकर नाराजगी भी जताई है। पॉक्सो कानून क्या है और गुड टच और बैड टच क्या होता है, इसकी जानकारी वृंदावन कुंभ मेले में समायोजित ब्राह्मण सेवा संघ शिविर में राष्ट्रीय ब्राह्मण महासंघ मथुरा एवं इनाया फाउंडेशन के द्वारा आयोजित कार्यक्रम में कठपुतली नृत्य के माध्यम से बताया गया। कार्यक्रम का शुभारंभ मुख्य अतिथि मथुरा जनपद के न्यायालय श्री यशवंत कुमार मिश्र जी ने दीप प्रज्वलित कर किया। इटावा में मां की मौत के बाद पड़ोसी महिला से पिता के अवैध संबंध से तंग आकर बेटे ने पिता और उसकी प्रेमिका को गोली मारकर घायल कर दिया। गंभीर रूप से घायल पिता को सैफई मिनी पीजीआई में और महिला को जिला अस्पताल में भर्ती कराया गया। घटना के 24 घंटे के अंदर थाना फ्रेंड्स कॉलोनी पुलिस ने आरोपी बेटे को अवैध तमंचा और 2 जिंदा कारतूस के साथ गिरफ्तार किया। Kanpur देहात में प्रेम प्रसंग के चलते युवक और युवती ने कमरे में फांसी लगाकर आत्महत्या कर ली। बता दें, युवती की 9 साल पहले शादी हो चुकी थी, उसके 2 बेटे और एक बेटी भी है। वहीं युवक की पत्नी मायके में रहती है। सालों से दोनों के बीच प्रेम प्रसंग चल रहा था। वहीं मौके पर पहुंची पुलिस ने सुसाइड नोट भी बरामद किया है। Meerut में नगर निगम की बोर्ड बैठक में हंगामा हुआ। 19 महीने बाद बोर्ड बैठक शुरू होते ही हंगामे में तब्दील हो गई। दरअसल बीजेपी पार्षद सदन में धरना देकर बैठे थे। विकास कार्यों के बजट पर भी हंगामे की वजह से चर्चा नहीं हो सकी, जिसके बाद हंगामे के चलते बोर्ड बैठक स्थगित कर दी गई। इटावा में अवैध तरीके से ब्याज पर पैसा देकर गरीबों से मोटा ब्याज वसूलने वाले दबंग के खिलाफ डीएम कोर्ट से नोटिस जारी किया गया। डीएम कोर्ट ने दबंग सूदखोर को न्यायालय में ब्याज पर काम करने का लाइसेंस समेत पेश होने का आदेश दिया है। यूपी की खबरों में बस इतना ही, लेकिन देश दुनिया की तमाम खबरें देखने के लिए आप देखते रहिए न्यूज़ वर्ल्ड इंडिया।